अभी कुतू मिनार परशिद क्यों है उसके बारे में मैं आपको एक छोटी से लाइन बता दू। कुतू मिनार 1103 में कुतू उद दिन एबाक्तवारा निर्मेत 73 मेटर उची मिनार है। दिल्ली के अंतिम हिंदू सासक की हार के बाद दिल्ली में मुस्लिम परभुत्ता का जसन मनाने के लिए इस मिनार का निर्मान किया गया था यह टावर भारत की सबसे उची टावर है जो पांच मंजिला प्रोजेक्टिंग बालकनी से भरा हुआ है। बालकनी आप देख सकते हो जो यह आपको छते नदर आ रहे हैं यही एक बालकनी है जो कि भारत तो स्वागत है आपका मेरे एक और नए ब्लॉग में ब्लॉग की शिरुवाद करते हैं मेट्रो स्टेशन से और मैं आया हुआ था आनंद विहार वहां पर कल मेरा जो एक बीर गिर गया था लिए देखें डोनों ही इसमें वापीस आ चुके हैं मतलब एक पल गिर गया था तब ऐसा लग रहा था मतलब आप वापीस मिलना बहुत ही मुश्किल है नाम उनकी रहा था पर जैसे ही इंक्वाइरी में गए वहां पर सब अपना नाम वोगरा लिखवाया न अगर कोई इमर्जंसी होती तो मतलब इमर्जंसी समझ मोबाइल हो गएरा कुछ गिर जाता तो हो सकता था कि उसी टैंग मिल जाए कुछ समय बात पर एरफॉन था इसलिए मैंने भी ज्यादा प्रेसर नहीं दिया मैंने का चलो ठीक है कल मैं आ जाओंगा और कल मैं आज यह नहां आया और यह ले लिए आप चलते हैं कुदो मिनार की कर दो कि हैं का यह लग ले जाओंगा और यहा जाओंगार की वर वर दो गता नहीं दो हो सकता है तो यहां से जो रास्ता है वो 800 मेटर से तक है मुझे यहां से 800 मेटर पैदल जाना और फिर से वहां कर बहुत जब हो आप मांकी सारी ऐसी देखने के लिए है विजिट कर सकते है आपको तुकुतों में आरकार के एक ताथ कांपी थारे है गाइड़ें वज़रा है पार्थ है मैं मैं ने देखा जल्प्या्टास जा ने समय छे लिए है तो हाता है थिक्सा एत जा ने क्ली है तो और खंड बहुत ही ज़्यादा दगय errए पर फिर दखन लगई गए लगत ए सबसेंशा है कि व्ला कोई बहुत है जाधा पर्ड़ गई यह लगत मिन देख़ी जादह heb um just अच्छी अच्छी भाश्व नज़ रहें हौ महैं लाइख है। vist कि छलते हैं ओर कि एक हम पर रास्ते जो अपना है वो है करते हैं। और पहुंचते हैं कुटू मिनार और आपको भी दिखाते और हम भी देखते हैं। कि अब यह रास्ते में एक सॉंग तूंते जा रहा हूं कापी अच्छा लग रहा है मेरको चलिए हो सके तो प्ले होता है तो आपको कि सुनाते हैं तो फोड़ा सा कुछ क्लिक पैड कर दोगा मैंने अभी जो एक वीडियो रिकॉर्ड किया था मेरा सॉंग कुनते वे उसमें मेरा सॉंग जो है ओ रिकॉर्ड ही नहीं हुआ चलो एडिट करेंगे हम और अब हम आचुके हैं प्रोफेशनल लॉगिंग पे गिंबल हमारा सैट कर लिया है यहां से कुछ ही दूरी पर है जो वीडियो बना रहे और सॉंग भी चल रहे और सॉंग जो है और रिकॉर्ड भी नहीं हो रहे है एक नेक्ष्नेवल वाला अलगी चार्ज हो गया है तो मैंने उसे चार्ज में लगा दिया है अब चार्ज होता है फिर मतलब लगा के जो करते हैं तो हवाद थोड़ी हमारे जैसे टेज होगी न तो आपको भी साफ जो है उसके नहीं देगा कि अधिया कुटू मिनार और अंधेरा भी हो चुका है काफी आप देख सकते हूं ऐसा यहां कुटू मिनार पर लाइटिंग अगरा हो रही है आते-ाते काफी समय लग गया तो अब हलकी हलकी जो है ठंड भी है चलिए एगर क्लिक करते कैमरे पर लाइटिंग हो रखे यह गार कि अधिया तो यहां पर आप मेरे पीछे देख सकते हो काफी खुबसूरत नजारा यह अंदर जाने का यहां से रास्ता है लोग यहां पर रुखके पोटो ले रहे हैं बैटने के लिए यहां पर इसके बारे में लिखा भी हुआ है उस साइड भी लिखा हुआ है पर इतना साफ तरीके से नहीं हो सकता कि नजर आए क्योंकि अंदेरा हो चुका है उनकों पर कोई भी ऐसी जो लाइटिंग नहीं लगी भी है जिससे कि हमें जो है साफ तरीके से नजर आए ऐसे देख सकते हैं लाइट करके साइड पूरा मैप बना हुआ है कुतुमिनार का क्या-क्या है यहां पर उसके बारे में सारी जानकारी यहां पर दी गई है तो चलिए चलते हैं हमें especially कुतुमिनार विजिट करना था तो हम आ चुके हैं काफी पबलिक है यहां पर काफी भीड है हो सकता है लाखों लोग य dated यह मैं बता दू यह धरोहर जो है युन्यशको द्वारा विश्व धरोहर में पनट किया गया है जो जानकारिया मैंने आसिल कि वह आपको बता दू आपर एक ऐसा विश्जू स्कंव जिसके उपर जंग नहीं लगता वो हुअ और कहा जाता है कि जब यहां पर यह बनाया जा रहा था तो तक्रिवन 27 मंदीर जो थे यहां पर उनको तोड़ कर बनाया गया और उसकी जो देखे तो वह जो निसान जो मिलते है अंदर इस कुतु मिनार के अंदर है विश्णु मूर्ति है वह हिंदु देवी देवताव के को तोड़ा गया और उसके बाद कुतु मिनार का निर्मान हुआ है सबसे बड़ी मिनार है विश्णु की यहां पर कई लोग है जो दिन में विजिट करते हैं इसका जो समय रहता है वह साम के 10 बजे तक रहता है लोग सुबह आना स्टार्ट होते हैं साम को 10 बजे रात को 10 बजे यहां विजिट करना फिर बंद हो जाता है कुतु मिनार की जो उंचाई है वह 73 मीटर की है 73 मीटर यह उंचा है और जैसे जैसे ऊपर जाता है तो छोटा हो जाता है जैसे आप देख सकते हैं नीचे से काफी नीचे से काफी बड़ा है और जैसे जैसे ऊपर जाता है तो छोटा हो जाता है यहां पर काफी ऐसे अकला करतिया है जो उस समय की देखने के लिए मिलती हैं काफी सारे ऐसे 1100 बोराणों में जैसे इसका काम जो है वो सुरू हुआ था उसके बाद ये आदा दूरा ही बन प जाता और उसके पर कभी जंग नहीं लगता वो भी आपको दिखाते हैं काफी बड़ा इसका परीशर है अंदर गुनने के लिए काफी बड़ा है ऐसे सिर्फ कुतु मिनार ही नहीं है यह देखने के लिए काफी सारी ऐसी चीजी है जो यहां पर लोग आकर देखते हैं और विजिट करते हैं इस मिनार की जो नीव रखी गई थी वो वो नीव 1199 में रखी गई थी कुतुफविदिन एबात के जो मुगल सासक थे उनके द्वारा इस मिनार के नीव रखी गई थी और उसके बाद ही मिनार का जो निर्मान कार्य है वो चालू हुआ जिसके बाद उसके उत्रवत्रिती तथा दामाद समस विदिन इतू तमसीन ने 1211 से 1236 के 3 और मंजिल इस पर जोड़े अब 3 और मंजिल वो कौन से थे वो मैं आपको दिखा दूँ इसके उपर जो आपको नजर आ रहे है तीन मंजिल उस समय जोड़े गए थे इसकी सभी मंजिलों के चार Ogre आगे मढड़ी हुई है और यह मंजिल इस ही और उपर झाते हैं चो टी हो हो जाती है पश्ट है यहां से आपको नजर आ रही होगी वे इस पर्ष्ट जो मदुमक्खी के चप्तों की तरह जो इसकी बनावट बनी हुई है वो यहां से अभी तो फिलहाल अंदेरा है तो कुछ-कुछ नजर आ रही होगी पर दिन के समय पूरे एक अच्छे तरीके से नजर आती है कुटुमिनार का रिर्माण 1109 से 1220 के दोरान करवाया गया था कुटुमिनार को बनाने की सिर्वात कुटुबीन एबक ने की थी और उसके उत्रा अधिकारी इतलू मीश ने पूरा कराया था कुछ इतियासकारों ने इसे विष्णुस्तम बताते हुए कहा कि इसकी पांच्वी सतापदी में विक्रम अध्यत्या ने बनवाया था ये कुछ इतियासकारों का कहना है अभी कुटु मिनार परशिद क्यों है उसके बारे में मैं आपको एक छोटी से लाइन बता दू कुटु मिनार 1113 में कुटु उद दिन एबाक त्वारा निर्मेत 73 मीटर उची मिनार दिल्ली के अंतिम हिंदू सासक की हार के बाद दिल्ली में मुस्लिम परभुत्ता का जसन मनाने के लिए इस मिनार का निर्मान किया गया था यह टावर भारत की सबसे उची टावर है जो पांच मंजिला प्रोजेक्टिंग बालकनी से भरा हुआ है बालकनी आप देख सकते हो जो यह आपको छते नदर आ रहे हैं यही एक बालकनी है लोगों के मन में एक यह भी सवाल रहता है कि कुतो मिनार का पुराना नाम क्या है तो वो भी मैं आपको इसप्ष्ट कर दूँ इस टावर का नाम विश्णु धवज या विश्णु स्तंब या धुर्व स्तंब के तौर पर जाना जाता है जाना जाता था जिससे यह इसप्ष्ट होता है कि यह खकोलिय प्रक्सेशन टावर था लोगों के मन में ये भी सवाल रहता है कि इस कुतो मिनार के नीचे क्या है तो वो भी मैं आपको बता दूँ कि इस कुतो मिनार के नीचे क्या बना हुआ है इस कुतो मिनार के नीचे के हिस्से में कूत इसलाम की मजजिद बनी हुई है यह भारत में बनने वाली पहली मजज अपने जन्रल कुतुबिन एबाक को दिल्ली का सासक ने पिया था बहरोली में इस्तेत कुतुमिनार के कुतुबिन एबाक और उनके उत्रा अधिकारी सहमू दिन इतलूम में ने 1200 ईश्वी में बनवाया था इस कुतुमिनार को जैसे कि मैंने आपको जानकारी दी है अंतिम हिंदु राजा थे राजपुत राजा थे पुर्थी राजचोहान उनकी हार के बाद मुहम्मद गोरी ने अपने जनरल कुतुबिन इवाक और उनके साथ इसको मिनार का निर्मान किया था हम जैसे ही इस कुतुब मिनार के नजदिक जाते हैं तो कुछ आकर्दी आया कुछ लिखा हुआ ऐसा हमें नजर आता है इस पांच मंजिल मिनार का निर्मान लाल पालुआ पत्थर से किया गया है अब जैसे ही हम कुतुब मिनार के नजदिक आते हैं तो हमें देखता है कि इस के उपर कुछ लिखा हुआ भी है काफी लोग यह जानना चाहते है कि इसके उपर लिखा क्या हुआ है उनके लिए में बता दो पांच मंजिला मिनार का निर्मान लाल बालू बथर से किया गया है इमारत को पुरान की आयतों से उकारा गया है या देपित उची सरचना के निर इस वही है जो मैंने अब आपको पताया लगाम जिक आधी है कि यह तो कुछ मिनार हे इसके ही जश्ट यहां जर से हमाते हैं एक और मिनार है जो हमें अधूर आती है अभ इसके बारे में बता दू कि अधूरी क्यों है मिनार अभी फेहली मंजील पर ही पहुँछी थी कि 1316 में 1316 इस्वी में सुल्तान की मिर्टी हो गई मिर्टी हो गई थी परियोजना को जल्द ही छोड़ दिया गया था अब खिलजी के भव्य स्मारक के अवसेस केवल खुर्दारी धराप वाली चह मंजिली गोलकार इमारत है जो स्मारक की छाया में हो गई है जिसे आकार में कभी काट पाना संबव नहीं था नाम क्या है वो लोग भी आप जानना चाहते हो तो इस मिनार का नाम है अलाई मिनार अब इसके बारे में इसका एकियास जो थोड़ा कुछ हमें पता है वो आपको बता दू दक्कन के अभियानों में जीत के जसन को यादगार बनाने के लिए अलाउदिन खेलजी ने तेरा सो ग्यारा एसवी में अलाई मिनार का निर्माण सुरू करवाया था इससे पहले उसे कुवेद उल इसलाम मजजीद के बाड़ो का आकार च्यार गुना बढ़वा दिया था पीजिए जो यह दरवाजा देख रहें एसका बन कर तैयार हुआ था कई ऐसे चीज़े तीन पर देखने के लिए बड़ा दौर बना हुआ है इसका निरमान पर ऑप यह लहाँ निकासी की गए हो काफी खूपसूरत है अपने आप एक देखने की के लोग आपर आते है यह बनाई इसमे नमाज की जाए, नमाज कीह पुकर है, इसकी जो पहली मंजीर है, यह बनाई गई थी और उसके बाद जो है, उनके जो धामाद थे सब्सक्राइब आगे निर्माँ कारेब चालू किया गया यह देखी यहाँ पर निरमेत यह कुवे है, जो की इस कुतो मिनार यहाँ पर जब काम चल रहा होता था जब पानी पीने के लिए आउ सकता होती थै, यहाँ पर जो भी मंदिर वगरा جो बने हुई थे तो उस मिनार की परिसर में यह कुवे सार्वजनिक थे, लोग इसी से पानी पिआ करते थे पानी पेहने के महतपुर्ण स्रोत भी थे यह एक नहीं ऐसे यहां पर कई कुवे हमें नजर आते हैं जिनको ढख दिया है या वो कर दिया है पर ये कुवा यहाँ पर खुला है यहाँ इसके चड़ने के लिए यहाँ पर चीडिया भी है और यहाँसे आप इसे उपर चड़के भी देख सकते हो यहाँसे देखिए कुतू मिनार का खोपसूरत नजारा काफी जानकारिया हमने आप तक पहुचाई वीडियो अच्छा लग रहा हो तो like, share and comment भी कीजिए जिससे हमारा होसला बुलंद हो जैसा भी आपको लग रहा हो खराब लग रहा है तो खराब comment कर देंगे सुधार कर देंगे उसमें अगर अच्छा लग रहा है तो अच्छे comment कर देजिए हमने आपके तक जानकारी पहुचाई है तो और यहाँ पर काफी सारी ऐसी चीजे है जो देखने के लिए है और अब बात रही जो यहाँ पर मंदिर थे तो उनके भी कुछ सीन आपको दिखाते है अब बात रही है झाल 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 झाल